नमस्कार दोस्तों, Aao Sikhen चैनल में आपका स्वागत है। बेबी स्वेटर के पांचों पार्ट्स तैयार हो गए हैं। ये बैक पोर्शन है, ये दोनों फ्रंट पार्ट हैं और ये दोनों आस्तीन हैं। तो हमारे पांचों पार्ट्स तैयार हो गए हैं। आज हम इन पांचों पार्ट्स को आपस में मर्ज करेंगे और इस स्वेटर को पूरा करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं कि ये हम कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम फ्रंट का दाहिने सिरे वाला पार्ट लेंगे और देखिए हमने ये डिज़ाइन कंप्लीट कर लिया है। तीन जाली कंप्लीट हो गई है। तो अब इस लाइन में हमें सभी फंदे उल्टे बुनने हैं। तो पहले हम बॉर्डर के फंदे उल्टे बुन लेंगे, थोड़ा सा टाइट करेंगे और बॉर्डर के फंदे उल्टे बुन लेंगे। तो हमने बॉर्डर के नौ फंदे उल्टे बुन लिए। अब यहाँ से हम काउंट करना स्टार्ट करेंगे। तो सत्रह फंदे हम बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, सोलह और सत्रह। सत्रह फंदे हमने बॉर्डर के बाद हमने बॉर्डर के हमारे नौ फंदे थे, इनको छोड़ के हमने सत्रह फंदे एक्स्ट्रा बुन लिए। अब तीन फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे। इसके बाद हम चालीस फंदों को गिनेंगे। एक, दो, तो इस पार्ट में हमारे इक्कीस फंदे हुए। अब यहाँ के बाद फ्रंट के बाद हमको आस्तीन लगाना है। तो ये हमारा आस्तीन है। पहले हम इनको आपस में बांध लेंगे। अब ऊन को अपनी ओर करेंगे। हमें चालीस फंदे बुनने हैं। तो बाईस, तेईस, चौबीस, चालीस और ये हो गया चालीस। चालीस फंदा बुनने के बाद तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और तीन का एक करेंगे। अब नेक्स्ट चालीस फंदे हम बुनेंगे। उनतालीस और ये हो गया चालीस। चालीस के बाद फिर हम तीन फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे। अब नेक्स्ट चालीस फंदे हम लेंगे। आस्तीन में हमारे नौ फंदे हुए। अब हम यहाँ पे अपना बैक पोर्शन लगाएंगे। तो ये हमने अपना बैक पोर्शन ले लिया। अब उनको अपनी ओर करेंगे। नौ फंदे हमने बुन लिए थे। अब हमको चालीस फंदे करने हैं। दस, ग्यारह, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस और ये हो गया चालीस। अब नेक्स्ट तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक, यानी अब हमें चालीस फंदे बुनने हैं और हर चालीस फंदे के बाद तीन फंदों को एक साथ लेकर तीन का एक करना है। अब ये हमारा बैक पोर्शन है। इसके बाद हम दूसरा आस्तीन लगाएंगे और आस्तीन के बाद हम अपना फ्रंट पार्ट लगाएंगे। चालीस फंदे बुनने के बाद अब तीन फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक। अब देखिए लास्ट में सत्रह फंदे बचे हैं तो उन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। दोनों फ्रंट में शुरुआत में सत्रह सत्रह फंदे हैं और बीच बीच में चालीस चालीस फंदे फंदे के बाद हम तीन का एक करते रहे हैं। तो अब चालीस फंदे बुनने के बाद हमने तीन का एक किया। अब शेष जितने भी फंदे हैं सत्रह फंदे और नौ फंदे ये, यानी छब्बीस फंदे। तो इन छब्बीस फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे और बैक साइड से हम सभी फंदे उल्टा बुनेंगे। अब फंदे बहुत ज़्यादा हो गए हैं तो या तो आप बड़ी वाली सिलाई पे बुनिए या फिर सर्कुलर नीडल में बुनेंगे तो बुनने में आसानी रहेगी। रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। रॉन्ग साइड से हमने सभी फंदों को उल्टा बुन दिया। अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ और इस लाइन में हमें कोई भी फंदे घटाने नहीं हैं, सभी फंदों को उल्टा बुनते हुए लाइन कंप्लीट करना है। और रॉन्ग साइड से भी सभी फंदे उल्टे बुने जाएंगे। अब हमें सिर्फ दोनों तरफ से सिर्फ उल्टा उल्टा ही बुनना है और हर तीसरी लाइन में हम फंदे घटाएंगे। तो पिछली लाइन में हमने फंदे घटाए थे, इस लाइन में हमें कोई फंदे नहीं घटाने हैं। तो दो लाइन कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा बुन लिया है ताकि आपको बताने में आसानी हो। तो जैसा कि मैंने बताया कि हर तीसरी लाइन में हमें फंदे घटाने हैं। तो पहली लाइन में हमने फंदे घटाए, दूसरी लाइन में हमने कोई फंदे नहीं घटाए। बैक साइड से हमें सिर्फ उल्टा उल्टा बुनना है, बैक साइड से हमें कुछ नहीं करना है। पहली लाइन में हमने फंदे घटाए, फंदे हम आठ जगह से घटा रहे हैं। देखिए ये इस तरह बन के तैयार हुआ है। फंदे हम आठ जगह से घटा रहे हैं। पहली लाइन में हमने फंदे घटाए, दूसरी लाइन में हमने कोई फंदे नहीं घटाए, फिर तीसरी लाइन में घटाया, फिर चौथी लाइन में हमने नहीं घटाया, पांचवी लाइन में घटाया। यानी इस तरह हमें ऑड लाइन में फंदे घटाने हैं, जैसे एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, ऐसे करके हर ऑड लाइन में हमें फंदे घटाने हैं। इवन लाइन में हमने हमें फंदे नहीं घटाने हैं। तो ये हमारा उनतीसवां लाइन है, यानी इस लाइन में हमें फंदे घटाने हैं। ये आठ नंबर का लाइन है, यानी इस लाइन में हमें फंदे घटाने हैं। और ये हमारा लास्ट लाइन है जिसमें हम फंदा घटा रहे हैं। इसके बाद हम सिर्फ बॉर्डर बनाएंगे। ये देखिए हमारा घटाने वाली जगह पे आ गए हैं। तो तीन फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे। फिर हम उल्टा बुनना शुरू करेंगे और देखिए और देखिए ये हम फिर अपने घटाने वाली जगह पे आ गए हैं। यहाँ देखिए फंदे घट रहे हैं, यहाँ पे देखिए फंदा घटा है, यानी इस लाइन में हमें फंदे घटाने हैं। तो हम तीन फंदों को एक साथ लेंगे, उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे। इस तरह जहाँ जहाँ हमारा ये कोन है वहाँ वहाँ हमें फंदे घटाने हैं। तो मैं फंदे घटा के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने लाइन पूरी कर ली और मैं फिर फ्रंट की तरफ आ गई हूँ। अब हमें फिर सिर्फ आठ लाइन बुनना है, यानी चार हमको उल्टी धारियाँ हमें और चाहिए। तो आठ लाइन हमको सिर्फ बुनना है और दो धारी बनने के बाद यानी चार लाइन बुनने के बाद हमें बटन होल बनाना होगा। तो दो लाइन कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस लाइन में हमें अपना बटन होल बनाना है। वैसे तो बटन होल बनाने के बाद ये देखिए दो, चार, छः, आठ और ये नौवां धारी है, लेकिन अब हमें बस दो और धारियाँ बनानी हैं। तो हम इस लाइन में बटन होल बनाएंगे। तो पहले चार फंदा हम उल्टा बुन लेंगे, एक, दो, तीन, चार। उसके बाद दो बार हम ऐसे सिलाई में राउंड करेंगे और फिर दो फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे। अब बाकी सा, सारे फंदे हम शेष फंदों को हम उल्टा बुनते हुए लाइन कंप्लीट करेंगे।
और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे बुनेंगे। तो रॉन्ग साइड से यहाँ पे आने पर मैं आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टा बुनते हुए मैं आप बटन होल के पास आई हूँ। तो अब इसको उल्टा बुनेंगे और इसको ऐसे गिरा देंगे। दोनों हमने जो राउंड किया था, ये जो राउंड था इसको हम ऐसे खोल देंगे और फिर अगले फंदे को उल्टा बुनते हुए हम आगे बढ़ जाएंगे। तो देखिए ये हमारा बटन होल तैयार हो गया। तो ये हमारा तीसरा लाइन कंप्लीट हो गया है। अब हमें ये हमारा सामने की तरफ से ये हमारा लास्ट लाइन चल रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी फंदे उल्टा बुनते हुए मैंने बॉर्डर का सातवां लाइन कंप्लीट कर लिया। ये हमारा सातवां लाइन है। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड पे और ये हमारा आठवां लाइन यानी फाइनल लाइन है। तो इसमें हम एक फंदे को उल्टा बुनेंगे, फिर नेक्स्ट फंदे को उल्टा बुनेंगे और पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे पे ऐसे उतार देंगे। यानी इस लाइन में हम सारे फंदे बाइंड ऑफ कर देंगे। ये हमारा फाइनल लाइन है और इस लाइन में हम सारे फंदे क्लोज कर देंगे। एक एक फंदे हम उल्टा बुनते जाएंगे और पीछे वाले फंदे को उठा के आगे वाले पे ऐसे गिरा देंगे। नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनेंगे, पीछे वाले फंदे को उठाएंगे, आगे वाले फंदे पे गिरा देंगे। नेक्स्ट फंदे को उल्टा बुनेंगे, पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे को गिरा पे गिरा देंगे। उल्टा बुना, पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे पे ऐसे उतार देंगे। देखिए हमारे फंदे क्लोज होना शुरू हो गए हैं। ऐसे ही करके हम सारे फंदे क्लोज कर लेंगे। तो फंदे क्लोज करके मैं आपको दिखाती हूँ। हाथ ना हम बहुत टाइट चलाएंगे और ना ही बहुत ढीला रखेंगे। हम एक नॉर्मल वे में सभी फंदों को बाइंड ऑफ कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सभी फंदे बाइंड ऑफ कर लिए। अब हम इस लूप को थोड़ा सा ऐसे बड़ा खींचेंगे और गोले को इसमें से निकाल लेंगे। इसको ऐसे अब हमें इसे काट लेना है और देखिए हमारा ये स्वेटर तैयार हो गया। देखिए फ्रेंड्स, हमारा स्वेटर इस तरह तैयार हुआ है। अब हमें बस इसकी सिलाई करनी है और अगले पार्ट में मैं बताऊंगी कि ये फूल मैंने कैसे बनाया है। अब हम हर कोन पे ये फूल बना के इस स्वेटर को सजा देंगे। तो शेष नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching.